Hello everyone, welcome to KV TEACHERS GUILD. So बच्चों, अभी हम स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्लास इंग्लिश की सेकेंड यूनिट का चैप्टर टू, जिसका नाम है The Cap Seller and The Monkeys. Seller मतलब होता है बेचने वाला। तो ये कहानी है एक Cap Seller की। कैप मतलब जो सिर के ऊपर आप पहनते हैं, टोपी। एक टोपी बेचने वाले की और मंकीज की, बंदरों की। The Cap Seller and The Monkeys. तो पहले चैप्टर को रीड करेंगे, एक एक पैराग्राफ को। आपको ध्यान से सुनना है कि जो वर्ड्स हैं उन्हें आपको बोलना कैसे है, प्रोनाउंस कैसे करना है, और उसके बाद मीनिंग समझेंगे उनका। So once there was a man who sold caps. He carried many caps in a basket on his head. He was a cap seller. Once, once मतलब होता है एक बार, एक बार की बात है। There was a man, man आदमी, एक मैन एक आदमी था, who sold, sold मतलब बेचना, कैप्स, जो कैप्स बेचता था। ही कैरीड, कैरीड, कैरी करना मतलब होता है लेकर जाना। वो कैरी करता था, लेकर जाता था। मैनी कैप्स, मैनी मतलब बहुत सारी, बहुत सारी कैप्स को, टोपियों को वो लेकर जाता था। इन अ बास्केट, कहाँ पर? एक बास्केट के अंदर। बास्केट मतलब होता है टोकरी। वो एक टोकरी के अंदर, जैसे ये आपको बास्केट दिख रही है यहाँ पर, इसके अंदर बहुत सारी कैप्स को लेकर जाता था। ऑन his head, हेड मतलब सिर, अपने सिर के ऊपर। ऑन मतलब ऊपर और इन मतलब अंदर। बास्केट के अंदर कैप्स थी और बास्केट कहाँ पर थी? उसके सिर के ऊपर, on his head. He was a cap seller, वो था एक Cap Seller, वो एक Cap Seller था, टोपी बेचने वाला था। Okay, so once there was a man, एक बार एक आदमी था, who sold caps, जो कैप्स बेचता था। He carried many caps in a basket on his head, वो कैरी करता था, लेकर जाता था बहुत सारी कैप्स एक बास्केट में अपने सिर के ऊपर रखकर। And he was a cap seller, वो एक Cap Seller था। Next paragraph.
One day he slept under a tree. There were monkeys on the tree. They came down from the tree. They took away all the caps. Now, one day, एक दिन, अभी एक दिन क्या हुआ? ही स्लेप्ट. स्लेप्ट मतलब होता है सो जाना। वो जो Cap Seller था वो सो गया। He slept under a tree. कहाँ पर? एक ट्री के, एक पेड़ के अंडर मतलब नीचे, एक पेड़ के नीचे एक बार एक दिन Cap Seller सो गया। ये देखिए यहाँ पर ये सोया हुआ है। Now there were monkeys on the tree. अब ट्री के ऊपर मंकीज थे, बंदर थे। पेड़ के ऊपर कौन थे? बंदर। They came down, down मतलब नीचे, केम मतलब होता है आना, सो केम डाउन मतलब नीचे आना। वो नीचे आए बंदर, फ्रॉम the tree, पेड़ से, बंदर पेड़ से नीचे आए। They took away, took away इसका मतलब होता है ले लेना। उन्होंने, अ, बंदरों ने क्या ले लिया? ऑल the caps, सारी जो कैप्स थी उसकी बास्केट में वो उन मंकीज ने, बंदरों ने ले ली। ओके, सो Cap Seller एक दिन सो गया अंडर अ ट्री, पेड़ के नीचे। पेड़ के ऊपर बहुत सारे मंकीज थे, वो नीचे आए पेड़ से और उन्होंने सभी कैप्स को ले लिया वहाँ से, बास्केट से। देखिए बास्केट एकदम खाली है, एक ही कैप बची है जो ये मंकी ले रहा है। और लेकर क्या किया सभी ने, उसको अपने सर के ऊपर, सिर के ऊपर पहन लिया। ओके, अभी देखते हैं आगे क्या होगा। Now the cap seller woke up. He saw the basket was empty. He looked around and above. The monkeys were wearing his caps. So the cap seller woke up. Woke up, wake up, इसका मतलब होता है जागना, नींद से उठना। सोने के बाद जब आप उठते हैं सुबह तो उसे बोलेंगे वेक अप।
जागना। सो, जो Cap Seller था वो जाग जाता है सोने के बाद। ही सॉ, सॉ मतलब देखना, ऐसे डब्ल्यू सॉ। तो उसने वो देखता है, उसने क्या देखा? The basket was empty. Empty मतलब होता है खाली, कि उसकी जो बास्केट थी वो अब एम्प्टी है। पहले क्या थी वो? फुल थी, उसमें कैप्स थी, अब कुछ भी नहीं है। तो देखिए बास्केट बिल्कुल खाली है, कैप्स उसमें है ही नहीं। सो वो देखता है that the basket was empty, basket तो खाली है। ही लुक्ड, लुक मतलब होता है देखना। ही लुक्ड अराउंड, अराउंड मतलब चारों तरफ। वो चारों तरफ देखता है कि जो उसकी कैप्स थी वो कहाँ गई। एंड अबव, अबव मतलब ऊपर, फिर ऊपर देखता है पेड़ के ऊपर। तो उसने चारों तरफ देखा, फिर ऊपर देखा। The monkeys were wearing, wear मतलब होता है पहनना। तो मंकीज जो थे उन्होंने पहनी हुई थी his caps, उसकी कैप्स। उसकी जो कैप्स थी वो मंकीज ने पहनी हुई थी, जैसा हमने पिछले पिक्चर में देखा। उन्होंने कैप्स ली बास्केट से और उसको पहन लिया। सो इस पैराग्राफ में क्या हुआ, Cap Seller जागता है, उसने देखा कि बास्केट तो एम्प्टी है, खाली है। उसने फिर चारों तरफ देखा, फिर ऊपर देखा और देखा कि monkeys were wearing his caps, monkeys उसकी कैप्स उन्होंने पहनी हुई थी। ना now the cap seller shook his fists at the monkeys. They also did the same. The cap seller scratched his head. The monkeys did the same. Now what happened कि जो Cap Seller था, the cap seller shook his fist. Fist हम बोलते हैं, आप जब फिंगर्स को ऐसे बेंड कर लेते हैं घूसा मारने के लिए, तो वो होती है आपकी फिस्ट। देखिए ये, this is called fist, इसे बोलते हैं फिस्ट। सो अभी Cap Seller ने अपनी फिस्ट को शेक किया, ऐसे मुट्ठी बनाई और एट The Monkeys, monkeys की तरफ उसको, अ, उन्हें एक तरीके से घूसे मारने का एक्शन किया डराने के लिए। The they also, also मतलब भी, उन्होंने भी did the same, same मतलब बिल्कुल वैसा ही, बिल्कुल वैसा ही मंकीज ने भी किया। मंकीज हम जानते हैं कॉपी करते हैं, नकल करते हैं। तो जब उसने उनको घूसा दिखाया, मंकीज ने भी सेम वही एक्शन को कॉपी किया, मंकीज ने भी उसको घूसा दिखाया। The cap seller scratched his head, फिर Cap Seller ने स्क्रैच किया। स्क्रैच करना मतलब होता है एक तरीके से जैसे आप नेल से खुजली करते हैं, खुजलाना।
तो अब वो सोच रहा है कि मैं क्या करूं, इसलिए वो अपने हेड को, सिर को ऐसे स्क्रैच करता है, खुजलाता है सिर में। The monkeys did the same. Monkeys ने भी बिल्कुल सेम वैसा ही किया, यानी कि जो भी वो Cap Seller कर रहा था मंकीज भी बिल्कुल वैसा ही कर रहे थे। उसने फिस्ट शेक की, मंकीज ने भी फिस्ट को शुक किया, then उसने अपने हेड को स्क्रैच किया, मंकीज ने भी अपने हेड को स्क्रैच किया। The cap seller had an idea. He took off his cap and threw it into the empty basket. Now, the cap seller had an idea. तभी Cap Seller को एक आइडिया आता है, एक प्लान उसके माइंड में आता है अपनी कैप्स को वापस लेने का। He took off, take off करना मतलब होता है हटा देना या फिर उतारना, उतार देना। तो उसने टेक ऑफ किया, उतार दिया his cap, अपनी कैप को, एंड थ्रू, थ्रू मतलब होता है फेंकना, और उसको फेंक दिया, थ्रो कर दिया, it, it मतलब उसे, कैप को, इनटू the empty basket, खाली जो बास्केट थी, टोकरी थी, उसके अंदर उस कैप को थ्रो कर दिया, फेंक दिया। उसने अपनी कैप उतारी क्योंकि जो Cap Seller था, आप देखेंगे उसने भी एक कैप पहनी हुई थी। ये देखो स्टार्टिंग में यहाँ पर जब वो सो रहा था तब भी उसके सिर के ऊपर कैप थी, जब वो बेचने आया था कैप्स को तब भी उसके सिर के ऊपर कैप्स थी। तो उसने अपनी खुद की कैप उतारी अपने सिर के ऊपर से और उसको थ्रो कर दिया, फेंक दिया into the basket, empty basket, उस एम्प्टी बास्केट में। तो अब हम देखेंगे क्योंकि मंकीज उसके सभी एक्शंस को कॉपी कर रहे थे, बिल्कुल वैसा ही कर रहे थे। तो आगे देखते हैं मंकीज ने क्या किया। The monkeys also did the same. Monkeys ने भी सेम किया, बिल्कुल बिल्कुल वैसा ही उन्होंने किया। मंकीज ने भी आप देखेंगे अपनी कैप्स उतारी सभी ने और जो एम्प्टी बास्केट थी उसमें फेंक दिया, उसको थ्रो कर दिया। The cap seller got all his caps back and went away happily. So now the cap seller, जो Cap Seller था, टोपी बेचने वाला था, got all his caps back. Back मतलब वापस, उसे उसकी जो कैप्स थी, गॉट मतलब मिल जाना, ऑल his caps, सारी कैप्स उसको वापस मिल गई। एंड वेंट अवे, वहाँ से वो चला गया, वेंट मतलब होता है चले जाना, जाना, वहाँ से वो चला गया हैप्पीली, हैप्पीली मतलब खुशी से, हैप्पी हैप्पी।
खुशी से, क्योंकि कैप्स उसकी वापस मिल गई उसको, वो वहाँ से चला गया। ओके, सो क्या स्टोरी थी? Once there was a man who sold caps. एक बार एक आदमी था जो कैप्स बेचता था। He carried many caps in a basket on his head. वो कैरी करता था, लेकर जाता था बहुत सारी कैप्स को एक टोकरी के अंदर अपने सिर के ऊपर रखकर। He was a cap seller. वो एक Cap Seller था। This man. So one day, एक दिन, he slept under a tree. एक दिन वो सो गया एक पेड़ के नीचे। Like this. There were monkeys on the tree. और ट्री के ऊपर मंकीज थे। They came down, वो सब नीचे आए, फ्रॉम the tree, पेड़ से। They took away all the caps, और उन्होंने सारी जो कैप्स थी वो उसको टेक अवे कर लिया, उन सभी को ले लिया। The Cap Seller woke up, अभी Cap Seller जागा। He saw the basket was empty, उसने देखा कि जो टोकरी है वो खाली है। He looked around, उसने चारों तरफ देखा, एंड अबव, और ऊपर देखा, ऊपर तो मंकीज कैप पहने बैठे हुए थे। The monkeys were wearing his caps, monkeys ने उसकी कैप्स को पहना हुआ था सिर के ऊपर। The Cap Seller shook his fists at the monkeys. Cap Seller ने मंकीज की तरफ फिस्ट को शेक किया, उन्हें घूसा दिखाया। They also did the same, monkeys ने भी बिल्कुल सेम किया। The Cap Seller scratched his head, उसने अपने हेड को, सिर को स्क्रैच किया, सिर को खुजलाया। The monkeys did the same, monkeys ने भी वैसा ही किया, उन्होंने भी अपने हेड को स्क्रैच किया। The Cap Seller had an idea, Cap Seller को एक आइडिया आया। He took off his cap, उसने टेक ऑफ किया, उतारा अपनी कैप को, एंड थ्रू it, और उसे फेंक दिया, इनटू द एम्प्टी बास्केट, उस खाली बास्केट के अंदर। The monkeys also did the same, monkeys ने भी बिल्कुल वैसा ही किया। The Cap Seller got all his caps back, Cap Seller को सारी जो कैप्स थी वो वापस मिल गई, एंड वेंट अवे हैप्पीली, वो खुशी से वहाँ से चला गया। ये था आपका चैप्टर। कुछ न्यू वर्ड्स हैं, कैसे उनको बोलना है, उनका क्या मतलब है, वो आपको पता होना चाहिए। अभी के लिए इतना ही। क्वेश्चन आंसर्स हम कवर करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching.